Azamgarh से चाचा shivpal को nirahua ने कर दिया चैलेंज। nirahua ने कहा, छोटे मोटे नेता के सामने नहीं लड़ना चाहता चुनाव। अखिलेश नहीं कुछ कर पाए तो चाचा shivpal क्या कर लेंगे। Azamgarh से सांसद दिनेश लाल nirahua अक्सर अपने बयानों और बड़बोलेपन को लेकर चर्चाओं में रहते हैं। 2024 के लोकसभा चुनाव में उत्तर प्रदेश के Azamgarh लोकसभा सीट से समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय महासचिव शिवपाल सिंह यादव के चुनाव लड़ने के संकेत मिल रहे हैं। इस पर वर्तमान भोजपुरी अभिनेता और बीजेपी सांसद दिनेश लाल nirahua ने shivpal yadav को चुनौती दी है। उनका कहना है कि वो छोटे मोटे नेता के सामने चुनाव नहीं लड़ना चाहते। उन्होंने कहा कि मैं अपना काम छोड़कर Azamgarh की जनता की सेवा में लगा हूं, तो छोटे मोटे नेता से चुनाव लड़ने के लिए नहीं। nirahua ने कहा कि समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष akhilesh yadav को जनता ने मौका दिया था और तीन साल सांसद रहे, वह कुछ नहीं कर पाए तो shivpal yadav क्या कर पाएंगे। उन्होंने आगे कहा कि हमने एक साल के कार्यकाल में काम करके दिखाया है। shivpal yadav भी जनता को भ्रमित नहीं कर पाएंगे, क्योंकि जनता जानती है कि जब राष्ट्रीय अध्यक्ष कुछ नहीं कर पाए तो वह क्या कर लेंगे। इस मामले पर आप क्या सोचते हैं, अपनी राय कमेंट में जरूर बताएं। अन्य खबरों के लिए the Public Express dot com पर विजिट करें।